गुरुजी प्रदीप मिश्रा जी द्वारा बताए गए कुछ उपाय ऐसे हैं जो आपके परिवार में खुशियाँ ला सकते हैं। कभी भी किसी भी दिन इन उपायों को किया जा सकता है। सोमवार, मंगलवार, पितृपक्ष, चतुर्थी, अमावस्या, पूर्णिमा बहुत श्रेष्ठ और जो है अपने आप में अद्भुत दिन आ रहे हैं। जब भी समय मिले, जिस समय भी समय मिले, कोई भी एक व्यक्ति जो है दिन भर में कभी भी यह उपाय कर लेता है तो अपने बच्चों की उन्नति के मार्ग खोलता है। आपको लगता है कि आपका या आपके पति या आपके बच्चों का प्रतियोगी परीक्षा में चयन नहीं हो रहा है, एक दो नंबर से ट्रांसफ़र वगैरह रुक जाता है, हारी बीमारी लगी रहती है, कॉन्सेंट्रेट नहीं है, कहीं ना कहीं आप दुख पा रहे हैं, हारी बीमारी और दर्द से परिवार पीड़ित है, विवाह की अड़चन है, तो इसके पितृदोष के कारण भी ऐसा होता है और साथ के साथ अन्य भी घर परिवार में कोई परेशानी है तो बहुत चमत्कारी दिन चल रहे हैं, इन दिनों का लाभ उठाएं। अब पितृपक्ष है और साथ के साथ अब जो है अपने आप में बहुत विशेष तिथियां आ गई हैं, इन दिनों को आपको छोड़ना नहीं है, कभी भी किसी भी दिन आपको इन उपायों को कर लेना है। कैसे करना है ध्यान से सुने और अंत तक बने रहिए। जो प्रथम उपाय बता रही हूँ वह आप कभी भी कर सकते हैं, इससे आपके जीवन में बदलाव होगा, इस बात की गारंटी है। कैसे करना है ध्यान से सुने। यह उपाय एक व्यक्ति कीजिए, माता माता कर सकती है, पिता कर सकते हैं, कोई भी कर लीजिएगा। आपको क्या करना है कि विशेष तौर पर अपनी पूजा की थाली में रख लेना है चंदन। चंदन जो कि पितरों को भी सुख प्रदान करता है, मेरे महादेव और करीब करीब सभी देवी देवताओं को चंदन बहुत अधिक प्रिय है। हमेशा मन और तन की शुद्धि के लिए चंदन धारण किया जाता है। और गुरुजी ने हमेशा ही हम सभी को कह रखा है कि पाउडर वाला नहीं, क्योंकि उसमें तो मिलावट होती है कहीं ना कहीं। आप आजकल पाउडर वाला मिलाएंगे वो थोड़ी देर में काला पड़ने लग जाता है, परंतु जो मुठिया वाला होता है ना, जो लकड़ी के फॉर्म में होता है, उसे घिस कर लगाया जाता है, तो उसका तो एक अलग ही सुख होता है। तो आप सभी वही अमेज़ॉन वगैरह में, मीशो में, इनमें सब में मिलता है और परचून वगैरह की दुकान में तो आराम से आसानी से मिलता ही है। और यह शरीर को ठंडक करता है। जिस व्यक्ति को क्रोध बहुत आता है, मन विचलित रहता है, उसके लिए तो यह रामबाण उपाय है। यह कोई कही सुनी मनगढ़ंत बातें नहीं है। आपने बड़े बड़े विद्वान जन जो मन और तन से शुद्ध हैं, स्वच्छ हैं और अपनी बात अपनी कला रखने की उनमें अच्छी क्षमता होती है, वह हमेशा आपने देखा होगा चंदन जरूर धारण करते हैं। और अन्य चीज़ों का तो महत्व अपनी जगह है ही। तो एक चंदन थोड़ा सा आप ले जाइए और साथ ही अपने घर के पितरों को तृप्त करने के लिए और अपने घर से पितृदोष दूर करने के लिए आप एक लोटा जल भी भर लीजिए और साथ ही गोल बत्ती का घी का दीपक भी आप ले जाइए महादेव के मंदिर में। तत्पश्चात पूर्व या उत्तर दिशा की ओर महादेव के मंदिर में बैठे निरंतर कार्य को करते हुए Shree Shivay नमस्तुभ्यम जो चमत्कारी और महामंत्र है उसका जाप और स्मरण कीजिएगा। साथ ही आप सभी चाहें तो महामृत्युंजय मंत्र या गायत्री मंत्र या कोई सा भी सरल सा मंत्र जो महादेव से जुड़ा हुआ हो, जैसे नमः शिवाय ओम इत्यादि मंत्र का भी आप जाप कर सकते हैं, निश्चित रूप से लाभ मिलता है। सबसे पहले आपको शिवलिंग पर जल चढ़ाना है और शिवलिंग के आसपास आपको गोलबत्ती का घी का दीपक रख लेना है। इस उपाय को करने के लिए आप सभी देवी देवताओं का कुल मिलाकर स्मरण कर सकते हैं, कोई बाध्यता नहीं है। तत्पश्चात आप सभी क्या करें, विधान से पूजन और दीप प्रज्वलित कर लेने के बाद चंदन से शिवलिंग का सुंदर श्रृंगार करें। चाहे तो ओम बनाएं, चाहे तो त्रिशूल, नेत्र, अपनी इच्छा अनुसार आप शिवलिंग पर बना लीजिए। तत्पश्चात आप सभी पूजा विधान होने के बाद जब आप शिवलिंग पर चंदन का लेपन कर लेंगे तो उस लेपन की थोड़ी सी मात्रा अपनी पूजा की थाली में अपने साथ ले आइए। अर्थात अच्छी तरह से लेपन करेंगे तो हाथों में वह चंदन रह ही जाएगा। तो उसे किसी डब्बे में भर लीजिए, क्योंकि वह सूख जाएगा थोड़े समय बाद। तो उसे आप सभी विशेष तौर पर अपनी जो है किसी डब्बे में भर लें। और जो व्यक्ति क्रोधी है, जिसका पढ़ाई में मन नहीं लगता, रोग अधिक और कहना नहीं मानता, चिड़चिड़ स्वभाव है, उसके कान के पीछे या मस्तक पर थोड़ा थोड़ा तिलक के स्वरूप में धारण करना शुरू कर देते हैं। कुल मिलाकर जहाँ भी वह लगाना चाहे लगा दीजिए, परंतु एक विश्वास से कीजिए, लाभ निश्चित रूप से होगा। शिवलिंग पर चढ़ी हुई कोई भी वस्तु अमृत है और वह अभिमंत्रित है, और अभिमंत्रित वस्तु का तो लाभ अद्भुत है। तो करके देखिएगा, लाभ आपको मिलने वाला है। दूसरा उपाय आप जानते होंगे, सर्वश्रेष्ठ दिन है और भाग्य की रेखाओं को प्रबल करने के लिए है। पितरों की तिथियां आ गई हैं तो इन दिनों का खूब लाभ उठाएं। तो दो तीन उपाय एक साथ भी कर सकते हैं और जितने भी पितरों के दिन आ रहे हैं उनमें किसी भी दिन यह उपाय किया जा सकता है। गुरुजी कहते हैं घर के दरवाजे पर, बाहर के दरवाजे की तरफ नहीं, अंदर की तरफ। इस वीडियो को अपने पास व्हाट्सएप में सेव कर लीजिए ताकि आप इस वीडियो को देख पाएंगे बार बार से। तो आप सभी को अपनी पूजा की थाली में इसमें एक कटोरी का प्रयोग करना है। कटोरी में तीन आपको विशेष तौर पर सफ़ेद फूल रखने हैं। सफ़ेद फूल प्रिय पितरों को बहुत प्रिय है, तो तीन सफ़ेद फूल और तीन चावल के दाने आप सभी को इस पूजा में रखने हैं। ठीक है, तीन चावल के दाने और तीन सफ़ेद फूल आपको रखने हैं कटोरी में। अब आप सभी को विशेष तौर पर इसे अपने घर के दरवाजे दाहिनी तरफ रखिएगा, बाईं तरफ ज़्यादा शुभ नहीं माना जाता, तो आप सभी को इसे घर के दरवाजे की दाहिनी तरफ रखना है। उसके बाद आप सभी को इसे लेकर विशेष तौर पर जो पितरों की तीन बेटियां हैं, मैना, धन्या और कला, उनका नाम मंत्र स्मरण करते हुए, इनका ध्यान करते हुए नंदी महाराज को स्पर्श कराकर माता अशोक सुंदरी के स्थान पर समर्पित कर देना है। जो चावल होते हैं वह अपने आप में अद्भुत होते हैं और पितरों को समर्पित होते हैं। तीन जो फूल होते हैं वह भी पितरों को बहुत अधिक प्रिय है, तो आप सभी को कोशिश करनी है कि यह तीनों आप कम से कम रात भर भी रख सकते हैं, दिन भर दो तीन घंटे भी रख सकते हैं। नंदी महाराज को स्पर्श कराना है और माता अशोक सुंदरी के स्थान पर समर्पित करना है। कभी भी कर सकते हैं, सोलह श्राद्धों में जब भी समय मिले, मैना, धन्या और कला यह तीन नाम जरूर से आप लीजिएगा, निश्चित रूप से आपको लाभ होगा। तो दो उपाय मैंने आपको बताए, बढ़ते हैं तीसरे उपाय की तरफ। जैसे कि तुमरुका जी का नाम बहुत अधिक जो है सुखद माना जाता है हर कार्य की सिद्धि के लिए, तो तुमरुका जी का आपको नाम लेना है।
और विशेष तौर पर इस उपाय में आपको शिवलिंग पर जल चढ़ाना है। गुरुजी कहते हैं, शिवलिंग पर जल चढ़ाने के बाद आप उसे प्राप्त कर लीजिए, किसी बर्तन में इसे झेल सकते हैं। जैसे शिवलिंग पर जल चढ़ाया, उसी लोटे में आप सभी को इसे प्राप्त कर लेना है। फिर तीन चार दिन तुमरुका जी का नाम लेकर अगर अपने बच्चे को इसे स्नान के भाव से नहला देते हैं तो निश्चित रूप से उस बच्चे का क्रोध या प्रतियोगी परीक्षा इत्यादि में चयन होता है और उसके हर एक कार्य में सफलता मिलती है। तो इस कार्य को भी कर सकते हैं। साथ के साथ गुरु जी कहते हैं, हमेशा अगर बच्चे कोई क्रोधी है, चिड़चिड़ स्वभाव के हैं, दुर्व्यसन में हैं या बहुत अधिक जो है उनके कार्यों में अवरुद्ध होता है उनका जीवन, तो एक जल का लोटा अपने घर के मटके से लेकर उसमें थोड़ा सा शहद शहद आप जानते होंगे अपने आप में जीवन में और जो है शिवलिंग पर चढ़ाने में मिठास उत्पन्न करता है। तो एक रुद्राक्ष उसके अंदर डालिए, रुद्राक्ष को थोड़ा सा घिलाइए और पाँच दस मिनट बाद निकाल लीजिए और थोड़ा सा उसमें लोटे में शहद मिलाइए और इसे लेकर चले जाइए महादेव के मंदिर में। महादेव के मंदिर में सिद्ध चीज़ें हैं, वहाँ पर महादेव कई वर्षों से जो है बैठे हुए हैं, तो वह अभिमंत्रित हैं। कुल मिलाकर वहाँ मंत्र की शक्ति से बहुत श्रेष्ठ स्वरूप में फल मिलने के कार्य होते हैं। तो शिवलिंग पर जल चढ़ाएं, रुद्राक्ष मिश्रित जल और साथ के साथ शहद मिश्रित जल। उसके बाद उस जो है जल को आप प्राप्त कर लीजिए। प्राप्त करने के बाद अर्थात शिवलिंग पर चढ़ा हुआ जल प्राप्त होगा, उसे आप थोड़ा सा अपने हाथ में लीजिए और आचमन कर लीजिए, अर्थात ग्रहण कर लीजिए ओम का उच्चारण करते हुए। यह कार्य भी बहुत अधिक कार्य में सफलता प्रदान करता है, रोग शोक संकट पीड़ा की मुक्ति करता है। गुरुजी कहते हैं हार रहे हैं, दुख पा रहे हैं, कष्ट कर्ज में जीवन चल रहा है, तो आप सभी इस बात को नोट डाउन करते हुए चलिएगा। प्रत्येक माता, प्रत्येक बच्चा, प्रत्येक पुरुष अपने जीवन में हर कार्य की उन्नति के लिए इन जो है पितृपक्ष के दिनों में या किसी भी दिन नियम बांध लीजिए कि शिवलिंग पर जल चढ़ाना है, फिर उस जल को प्राप्त करना है और अपने ऊपर छिड़काव करना है, अर्थात ग्रहण करना है। अगर आप रुद्राक्ष धारण नहीं कर सकते, भस्म धारण नहीं कर सकते, विशेष शिव पूजा नहीं कर सकते हैं, मात्र शिवलिंग पर अपने घर से जल चढ़ाकर समर्पित कर कर उसका आचमन कर लेने से भी आप सब सुख प्राप्त कर सकते हैं। इस तरह से यह जानकारी थी। वीडियो उपयोगी रही हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स में हर हर महादेव लिखना न भूलें।